जनपर संबलगी चंदोसी में 26 नवंबर 2021 को समविधान दिवस के अपसर पर समारबादी पार्टी के वरिष्ट नेता सतीष प्रेमी के नेतेत में डॉक्टर भीमराव अंबेटकर पार्क मोलागर चंदोसी में समविधान रक्षा शपत का आयोजन किया गया कारिकर्म में वक्ताओं ने परम पूझे डॉक्तर भीमराव अंबेटकर जी की प्रतिमा तता समविधान को शाक्षी मानकर यह शपतली कि देश और प्रदेश में विक्तन कारी तत्वों से समविधान की रक्षा करेंगे अगर समविधान पर कोई भी आचाई तो अपना करते में समालबादी पार्टी के वरिष्ट नेता सतीश प्रेमी ने कहा कि आद देश में विक्तन कारी ताकते समीधान को खतम करना चाहती है जिससे कि किसान पिछडे गरीब और मजदूरों किसानों को उनका वाजिब हकना मिल सके व्योंकि जब तक समीधान रहेगा देश के समीधान की रक्षा करेगा आज पूरा देश और प्रदेश समीधान दिवस मना रहा है समीधान दिवस मना तो रहा है लेकिन आज देश के सामने और प्रदेश के सामने साम प्रदैक तागतें वो तागतें जो सिंदुस्तान के समीधान को नस्ट करना चाहती है इसलिए अगर कोई देश के सम्मिधान पर आच आएगी तो हम सब दलित पिछड़े अगड़े सब लोग मिलकर की अपना सरवत नौचावर कर देंगे लेकिन सम्मिधान पर आच नहीं आने देंगे आज सम्मिधान को मिठाया जा रहा है सम्मिधान में जो अधिकार मिले में दलितों को पिछलों को अगड़ों को उन अधिकारों को खत्म करने के लिए वो दलित और पिछले तमाम लोग विकास न अपना कर सकें इसलिए सम्मिधान में परवतन भी किया जा रहा है उसे मिठाने की बात की जा रही है आज अगोसित नारा सुनाई देता है RSS का कि नई संसर नया सम्मिधान लेकिन वो लोग तागतें याद कर लें वो बिल्कुल चेताव नहीं देना चाहता हूं सम्मिधान दिवस के मौके पर कि वो लोग जो यह कह रहे है नया सम्मिधान नई संसर नया सम्मिधान इस देश के लोग आज बाबा साब को मानने वाले तमाम लोग करवाणों लोग अपने खून को निचावर कर देंगे, जान को निचावर कर देंगे, अपना सर्वत निचावर कर देंगे, लेकिन देश के सम्मिधान पर आज नहीं आने देंगे, क्योंकि इस देश का सम्मिधान जिन्दा है, जब तक इस देश में लोकतंतर जिन्दा है, जब तक इस देश में पर समयदान जिन दा है, हम मिटकर मिसन जिन दा है इसलिए हम तमाम लोग किसी भी कीमत पर किसी भी हालात में किसी भी तागत के सामने इस देश के समयदान को खतन नहीं होने देंगे यह unst subject लिया आज